अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to another vlog. आज की इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह हम आपके साथ AL AZIZ GARDEN को डिस्कस करने जा रहे हैं। इसके बारे में मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाएंगे, इसके सारे प्रोज एंड कॉन्स आपके साथ शेयर करेंगे और एंड में अपनी वीडियो में कंक्लूजन में हम देखेंगे कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या यहाँ पे घर बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो सबसे पहले इसकी लोकेशन की तरफ चलते हैं। तो ये सोसाइटी आपको GT ROAD पे मिलती है और कायदे आजम इंटरचेंज के बिल्कुल पास मिलती है। और अगर एग्जैक्टली इसका डिस्टेंस देखें तो कायदे आजम इंटरचेंज से ये एग्जैक्टली तकरीबन डेढ़ किलोमीटर दूर है और मेन GT ROAD से आपको तकरीबन तीन सौ मीटर के फासले पे मिलती है। इसकी सराउंडिंग में आपको सारी यहाँ पे SOCIETIES मिलती हैं, बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे आबादी आ चुकी है, लेकिन ये एक टुकड़ा आपको बिल्कुल खाली मिलता है और अब यहाँ पे AL AZIZ GARDEN develop होने वाला है और आपको आने वाले कुछ टाइम में यहाँ पे भी आबादी नजर आएगी। फर्दर डिटेल्स की तरफ जाने से पहले इसके डेवलपर को देख लेते हैं। इसका डेवलपर आपको बिन अजीज डेवलपर मिलता है, जिन्होंने अपना पहला एक प्रोजेक्ट AL AZIZ GARDEN के नाम से कोट राधा किशन में डेवलप किया और डिलीवर किया और अब ये लोग यहाँ पे आके अपना दूसरा प्रोजेक्ट स्टार्ट कर चुके हैं। इसकी एंट्रेंस के दो तीन रास्ते हैं, लेकिन जो आपको मेन रास्ता मिलता है वो आपको अल करीम गार्डन के अंदर से मिलता है और दूसरा रास्ता इसको एक सरकारी रास्ता भी लगता है, तो आप इसको इजीली दो तीन रास्तों से एक्सेस कर सकते हैं। इसका टोटल एरिया आपको यहाँ पे पचास कनाल मिलता है। ये सोसाइटी एलडीए से अप्रूवल के बिल्कुल करीब है, क्योंकि इनको अप्रूवल के एनओसीज इशू होने वाले हैं और इनके जितने भी लैंड डॉक्यूमेंट्स थे वो एक्सेप्ट कर लिए गए हैं। ये सोसाइटी एक छोटी सी आपको कटिंग मिलती है और इसके अंदर आपको एक ही ब्लॉक मिलता है, एक सिंगल गेटेड कम्युनिटी है। इसकी चारों साइडों पे आपको घर मिलते हैं, क्योंकि दूसरी SOCIETIES के घर की बैक साइड इस सोसाइटी की तरफ है, तो आपको इसके अंदर सिर्फ एक गेट मिलेगा, जिसकी वजह से सिक्योरिटी आपको काफी अच्छी मिलेगी। कटिंग्स को देख लेते हैं तो यहाँ पे आपको चार किस्म की कटिंग्स मिलती हैं, जिसमें आपको तीन मरला, साढ़े तीन मरला, चार मरला और पांच मरला के प्लॉट्स मिलते हैं। लेकिन उसके अलावा भी आपको छह मरला, सात मरला, आठ मरला इस तरह के कुछ बहुत कम तादाद के अंदर प्लॉट्स मिलते हैं। और यहाँ पे जो आपको पर मरला रेट मिल रहा है वो तकरीबन आपको तेरह लाख पचहत्तर हजार मिलता है और ये रेट आपको इंस्टॉलमेंट पे मिलता है और आप इजीली डेढ़ साल के अंदर ये अमाउंट पे कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे कैश पे पेमेंट करते हैं तो आपको काफी यहाँ पे डिस्काउंट भी दिया जाता है। उसके अलावा सोसाइटी यहाँ पे थर्टी परसेंट के ऊपर पोजेशन दे रही है, तो आप अगर यहाँ पे तीन मरला का प्लॉट लेते हैं तो साढ़े बारह लाख दे के आप इजीली अपना घर बनाना स्टार्ट कर सकते हैं और बाकी रकम आप अठारह किस्तों के अंदर इजीली अपने घर के अंदर रहते हुए दे सकते हैं। अब हम सोसाइटी के थोड़ा सा मैप को देख लेते हैं। तो सोसाइटी के सामने आपको एक बरसाती नाला मिलता है, यहाँ पे आपको काफी आबादी मिलती है, एक से दो आपको मस्जिदें मिल जाती हैं ऑलरेडी जो कि यहाँ पे डेवलप है। और इसके सामने का रोड आपको चालीस फुट वाइड मिलता है, जहाँ पे आपको तकरीबन बीस से पच्चीस प्लॉट्स मिलते हैं जो कि कमर्शियल के हैं। तो कमर्शियल प्लॉट आपको तैंतीस लाख का मिलता है जो कि तीन सौ स्क्वायर फीट का है और इसकी डायमेंशन को देखें तो बारह बाई पच्चीस की आपको डायमेंशन मिल जाती हैं। उसके बाद पूरी सोसाइटी के अंदर आपको थर्टी फीट वाइड रोड मिलते हैं। स्टार्टिंग में आपको सारा पांच मरला मिलता है और आगे जाके आपको तीन, चार और पांच मरला रैंडम कटिंग्स मिलती हैं। लेकिन सोसाइटी को काफी अच्छी एक शेप दी गई है और आपको बस गिने चुने यहाँ पे प्लॉट्स मिलते हैं। उसके अलावा सोसाइटी की स्टार्टिंग में ही आपको यहाँ पे एक कनाल के अंदर स्कूल मिलेगा। उसके अलावा इसके दरमियान में मस्जिद की जगह भी दी गई है। उसके अलावा एक और चीज जो मुझे काफी अच्छी लगी है वो ये है कि इसके पर मरला रेट के अंदर सारे चार्जेस इंक्लूडेड है, चाहे वो डेवलपमेंट चार्जेस हो, चाहे वो पोजेशन चार्जेस हो या कोई भी ऐसे चार्जेस जो कि नई SOCIETIES बाद में डिमांड करती हैं।
ऐसा कुछ भी इनकी प्राइसेस में शामिल नहीं है, कोई हिडन या अदर चार्जेस नहीं है। और आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड यहाँ पे जो रेट मिलता है वो तेरह लाख पचहत्तर हजार पर मरला मिलता है और कमर्शियल के अंदर पर मरला रेट तैंतीस लाख मिलता है। सोसाइटी में वापडा का काम स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अभी तक सोसाइटी के अंदर सीवरेज का काम प्रॉपर स्टार्ट नहीं किया गया, क्योंकि अभी रोड बेड्स बन रहे हैं। अभी यहाँ पे सीवरेज का काम स्टार्ट किया जाएगा, उसके बाद रोड्स बनेंगे, उसके बाद यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी के सारे पोल्स वगैरह लगाए जाएंगे। अलबत्ता यहाँ पे वापडा के एक से दो ट्रांसफार्मर्स लग चुके हैं और काफी अच्छी पेस के साथ यहाँ पे मशीनरी लगी हुई है और सारा काम हो रहा है। अमेनिटीज को देख लेते हैं तो यहाँ पे आपको पानी का कोई टैंक नहीं मिलेगा, जो भी यहाँ पे रेजिडेंट आएगा उसको यहाँ पे बोर करवाना पड़ेगा। इस रोड के ऊपर मैक्सिमम एरियाज में सुई गैस मौजूद नहीं है, लेकिन इस सोसाइटी में आने वाले टाइम में सुई गैस नजर आएगी, क्योंकि इसकी सराउंडिंग में सुई गैस आ चुकी है और ये फैसिलिटी आपको मिलती है। प्रोज एंड कॉन्स को देखें तो इसके अंदर जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं वो ये है कि ये ऑलरेडी एक डेवलप एरिया के बिल्कुल दरमियान में सोसाइटी आई है, जीटी रोड के बिल्कुल करीब है और आप एक से दो मिनट के अंदर वॉकिंग डिस्टेंस पे सोसाइटी तक पहुंच सकते हैं। रिंग रोड के बिल्कुल करीब है, एयरपोर्ट के बिल्कुल करीब है। काफी आपको अमेनिटीज मिल जाती हैं जिसमें सिक्योरिटी बहुत अच्छी आपको मिलेगी, एक डेवलप एरिया मिल जाएगा। लेकिन अगर नेगेटिव पॉइंट्स को देखें तो यहाँ पे गैस मौजूद नहीं है, ये सोसाइटी सिटी से काफी हटके है, लेकिन फिर भी इसके रेट्स आपको डीएचए वाले मिलते हैं और इसकी रीजन सिर्फ ये है कि ये जीटी रोड के बिल्कुल करीब है और काफी डेवलप एरिया इसकी साइडों पे आ चुका है, तो इसकी काफी जो प्राइसेस हैं वो आपको हाई मिलती हैं। इसकी सराउंडिंग में देखें तो आपको ग्रीन लैंड हाउसिंग सोसाइटी मिलती है, इसके बिल्कुल सामने आपको अल करीम गार्डन मिलता है जिसके अंदर से आपको इसकी जो मेजर एंट्रेंस है वो मिलती है। अलगनी गार्डन मिल जाता है, अल रहीम गार्डन फेज फाइव मिल जाता है। अगर कंक्लूजन को देखें तो यहाँ पे आपको गिने चुने मैक्सिमम दो सौ प्लॉट्स मिलते हैं जहाँ पे लोग बहुत तेजी से बुकिंग कर रहे हैं, क्योंकि इसकी सराउंडिंग वाली सोसाइटीज में बहुत डिमांड है और इस तरह की सोसाइटी का इस जगह पे लॉन्च होना एक गोल्डन चांस है, क्योंकि ये सोसाइटी बिल्कुल नई डेवलप होगी और इन्वायरमेंट आपको काफी अच्छा मिलेगा। तो अगर आप इस एरिया के अंदर किसी अच्छी जगह पे रहना चाहते हैं तो ये सोसाइटी काफी अच्छी आपके लिए हो सकती है। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इसके अंदर जरूर करें, क्योंकि अठारह मंथ के बाद जब यहाँ पे प्रॉपर पोजीशन मिल जाएगा तो ये प्राइसेस तकरीबन सोलह से सत्रह लाख तक जा चुके होंगे। उसके अलावा यहाँ पे आप प्लॉट लेके उसको घर बना के रेंट आउट भी कर सकते हैं। इस एरिया के अंदर रेंट वाले घरों की भी बहुत डिमांड है, तो आज आप अगर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं या घर बनाते हैं तो ये आपका काफी वाइज डिसीजन हो सकता है। इस सोसाइटी से रिलेटेड या इसकी सराउंडिंग में मौजूद सोसाइटीज के बारे में फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। किसी किस्म की प्रॉपर्टी के बारे में इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, अपना घर, प्लॉट या शॉप वगैरह बेचने या खरीदने के लिए आप मेरे साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह इसी तरह किसी और वीडियो में आपसे जरूर मिलेंगे। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।